इस वक्त की बात करें तो इस वक्त हम पटना यूनिवर्सिटी कैंपस के अंदर में हैं और आप पीछे आप देख सकते हैं कि ये जो पीछे में आपको दिखाई दे रहा होगा एक बैनर रानी घाट है जो कि बांकीपुर अंचल पटना नगर निगम के अंतर्गत है। ये रानी घाट है और हम लोग यहाँ पर अभी आए हुए हैं और पटना की खासकर पटना की अगर हम बात करें तो पटना को कहीं ना कहीं एजुकेशन के क्षेत्र में यानी कि शिक्षा के क्षेत्र में एक बहुत बड़ा हब माना जाता है। जितने सारे पटना की बात करें तो मतलब तैयारी करने वाले स्टूडेंट होते हैं, पटना में आके रह रहते हैं और अपना तैयारी करते हैं। आप देखे होंगे कि यहीं से पटना के ही खान सर हैं, गुरु रहमान जैसे सर हैं जो कि भारत के अंदर आ, क्या कहते हैं कि एक भविष्य को तैयार करने का काम करते हैं। इस वक्त हम लोग यहीं पे हैं और हम चलेंगे यहाँ पर। आप जब एक चीज़ आपको देखेंगे, जब कभी जितने सारे यहाँ पे जो आसपास के एरिया में, पटना के आसपास के एरिया में जितने सारे स्टूडेंट रहते हैं, फिर चाहे हम महेंद्रो की बात करें, गायघाट की बात करें, जो भी आसपास का जो नज़दीक इलाका है, यहाँ पर जो रहते हैं, जो तैयारी करते हैं, उनको कभी कभार मन नहीं लगता है तो वो लोग <clears throat> कहीं ना कहीं यहीं पर आते हैं और बैठते हैं। जितने सारे स्टूडेंट हैं यहाँ पर आते हैं और अपना समय को बिताते हैं। तो आज उन लोगों के बीच हम चलेंगे और जानने का प्रयास करेंगे कि स्टूडेंट के लिए देश के अंदर सबसे ज़्यादा जो ज़रूरी चीज़ है वो क्या चीज़ है। तो हम चलेंगे और बातचीत। क्या नाम हुआ आपका?
कौशल कुमार।
क्या करते हैं पटना में रह के?
पढ़ाई करते हैं।
अच्छा, एक सवाल है मेरा कि विद्यार्थियों के लिए हमारे देश के अंदर सबसे ज़रूरी चीज़ क्या होनी चाहिए?
शिक्षा।
सबसे ज़रूरी शिक्षा तो ज़रूरी है ही।
यस यस
चलिए उनसे बात करें, देखते हैं अगर हमको जहाँ तक अगर सही जवाब मिल जाएगा तो उनको समय दिया जाएगा बोलने का, नहीं मिलेगा तो ऐसे ही हम लोग आगे बढ़ते रहेंगे। क्या नाम हुआ आपका?
सुमन राज।
कहाँ से हैं?
नवादा से।
किस चीज़ की तैयारी करते हैं आप?
ऐसी जनरल कंपटीशन का।
अच्छा, एक सवाल है कि विद्यार्थियों के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ क्या होनी चाहिए हमारे देश के अंदर?
शिक्षा प्राप्त करना अच्छा सबसे ज़्यादा ज़रूरी है।
क्या नाम हुआ आपका?
मिनहाज।
कहाँ से हैं मिनाज भाई?
उदाकृष्ण मधेपुरा।
किस चीज़ की तैयारी करते हैं?
यूपीएससी।
मन नहीं लगता घूमने फिरने आए हैं?
यस।
यहीं पे रहते हैं? थोड़ा जोर से बोलिए ना।
यस यहीं पर रहते हैं। क्या इस क्या नाम है? महेंद्रो में।
एक सवाल है कि विद्यार्थियों के लिए सबसे ज़रूरी चीज़ क्या होनी चाहिए हमारे देश के अंदर?
क्या होना शिक्षा होना चाहिए।
ज़रूरी तो है ही वो, शिक्षा तो है ही।
और
थोड़ा सा प्रेस डालिए अपने ऊपर, फोर्स डालिए।
और क्या होना चाहिए ज़रूरी?
विद्यार्थियों के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ हमारे देश के अंदर क्या होना चाहिए?
बस शिक्षा के साथ रोज़गार भी ज़रूरी है और गवर्नमेंट जॉब की भी बहुत कमी है हमारे यहाँ।
शिक्षा तो है ही। बस।
इस पर गवर्नमेंट ध्यान नहीं दे पा रही है।
चलिए और भी हम सवालों जी जी बोलिए,
इसकी ज़रूरत है कि गवर्नमेंट को इस पर ध्यान इसका ज़रूरत है कि गवर्नमेंट को इस पर ध्यान देना चाहिए युवाओं पर कि शिक्षा के साथ साथ रोज़गार भी दे और जॉब भी प्रोवाइड करे।
थोड़ा ज़ोर से बोलिए। विद्यार्थियों के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ हमारे देश में क्या होना चाहिए? सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट की बात करें तो।
विद्यार्थियों के लिए।
चाचा है, चाचा से बात करें। क्या नाम हुआ चाचा आपका?
श्याम बाबू।
आइए आइए इधर आइए। क्या नाम बोले?
श्याम बाबू।
अच्छा, आप यहीं के हैं।
हाँ।
मेरा एक सवाल है कि विद्यार्थियों के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ क्या होना चाहिए?
पहला किताब उसके बाद पेन।
किताब पेन तो मिल ही रहा है,
और क्या?
वो तो मिल ही रहा है, ज़रूरी क्या होना चाहिए?
तो अरे हमने नहीं शिक्षा में पहले किताबें तो पढ़ेगा ना कलम से लिखेगा किताब पर। अदर क्या बोले हम? माइंड brain and heart must be compulsory any person for the book pen heart and brain not other.
नहीं, आपको जो आता है बोलिए। अच्छा, एक सवाल है हमारा कि विद्यार्थियों के लिए हमारे देश के अंदर सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ क्या होना चाहिए जिससे वो पढ़ सके?
देखिए अभी का
आसान करते हैं सवालों को, हम थोड़ा आसान कर रहे हैं जिससे वो पढ़ सके।
देखिए अभी का विद्यार्थी जो है वो यदि सच पूछिए ना तो विद्यार्थी को यदि मोबाइल का सही प्रयोग करे, ज़्यादा समय यूट्यूब में लगाता है, फेसबुक में लगाता है, इंस्टाग्राम में लगाता है, ये सबसे दूर होके छः महीना के लिए पूरा दुनिया छोड़ दे, समझ रहे हैं ना, पूरा दुनिया छोड़ दे तो निश्चित रूप से सफलता कदम चूमेगी। यही चीज़ जो है एक मूल चीज़ है।
हमारा एक मुहिम निकला है कि विद्यार्थियों के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ क्या है। हालांकि कई सारे लोगों से हमने पूछा लेकिन संतुष्ट नहीं हो पाए। तो कहीं ना कहीं यहाँ तक मेरा मानना है कि विद्यार्थियों के लिए सबसे जो ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है वो है कम शिक्षा में, कम पैसों में अच्छी शिक्षा मिले। मानते हैं इस बात को?
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, ऐसा नहीं है, पटना में भी ऐसा सुविधा है, गंगा किनारे भी देखने को मिल रहा है कि लोग विद्यार्थी को निकालने के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट में पढ़ा रहे हैं। लेकिन मॉर्निंग में भी हमारे काल, काली घाट के आसपास देखिएगा शनिवार रविवार को काफ़ी भीड़ लगता है, तो इस सब में भाग लेकर के लोग आगे बढ़ेंगे। ऐसा नहीं है कि काफ़ी खर्च होने के बाद ही रिजल्ट ला रहे हैं, पटना में सब सुविधा है।
तो मेरी बात से सहमत हैं आप?
बिल्कुल बिल्कुल, हंड्रेड परसेंट।
विद्यार्थियों के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ हमारे देश के अंदर क्या होना चाहिए? आप बताइए भैया, विद्यार्थियों के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ हमारे देश के अंदर क्या होना चाहिए?
शिक्षा होना चाहिए बढ़िया।
विद्यार्थियों के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ क्या होना चाहिए हमारे देश के अंदर जिससे वो पढ़ सके आसानी से? बोलिए।
विद्यार्थियों के लिए क्या चाहिए?
सबसे ज़्यादा ज़रूरी क्या होना चाहिए जिससे वो आसानी से पढ़ सके?
जैसे फीस कम होना चाहिए।
देखिए अब क्या बोले इसको, शाबाशी दे हम। पच्चीसों लोगों से पूछे होंगे लेकिन कोई बता नहीं पाया, लेकिन ये कहा कि फीस कम होना चाहिए। बिल्कुल सही बात है कि कहीं ना कहीं आज के टाइम में शिक्षा की बात करें तो इतना महंगा हो गया, लोग पढ़ नहीं पाते। विद्यार्थियों के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ क्या होना चाहिए जिससे वो पढ़ सके और आगे बढ़ सके?
के लिए यानी कि इसमें जो है आरक्षण होना चाहिए बच्चों के लिए ज़्यादा से ज़्यादा।
आरक्षण मिलनी चाहिए, सबसे ज़्यादा ज़रूरी है।
सबसे।
विद्यार्थियों के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी क्या चीज़ होना चाहिए जिससे वो पढ़ के आगे बढ़ सके?
पता नहीं।
आप बोलिए।
पता नहीं है।
थोड़ा सा जोर डालिए ना, थोड़ा सा जोर डालिए।
पता नहीं है।
एक सवाल है हमारा कि हमारे देश के अंदर विद्यार्थियों के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी क्या होना चाहिए जिससे वो आराम से पढ़ सके और आगे बढ़ सके?
सबसे ज़्यादा ज़रूरी क्या चाहिए?
हम थोड़ा सा हिंट्स दें, चलिए हम बताते हैं, फिर आप चाहेंगे अपना ओपिनियन दिए।
सबसे ज़्यादा ऐसा ऑप्शन का मतलब बहुत है।
नहीं नहीं नहीं, होता ही है ना, आपको क्या नहीं लगता है कि हमारे देश के अंदर अगर शिक्षा सस्ता हो जाए तो लोग बच्चा आगे बढ़ पाएगा?
तो शिक्षा सस्ता तो पटना में क्या बात है दो सौ कोचिंग मिल रहा है अब क्या चाहिए? जो चीज़ दिख रहा है आप उसमें बोलने वाली क्या बात है? दो सौ का कोचिंग नहीं देखिए इसका अंतर मतलब हुआ ऐसे हुआ कि मतलब देखिए इसका कारण बहुत है।
वही तो बात हम सुनना चाह रहे हैं आप।
अब एक कारण पूछा तो एक कारण हम बता सकते थे। अब शिक्षा तो Bihar में ऑलरेडी सस्ता हो जाएगा कोचिंग संस्था जो भी है डिस्ट्रिक्ट
नहीं, खान सर की एक बात करें तो ठीक है वो सस्ता है, लेकिन और भी कई सारे इंस्टीट्यूट में चले जाइए, कोचिंग में चले जाइए आप।
धीरे धीरे सबका लेवल घट जाएगा। धीरे धीरे सबका लेवल घट जाएगा।
सौ में समझिए पाँच दस परसेंट लोग पढ़ा पा रहे हैं पटना में, बाकी सब गाँव देहात में ही पढ़ते हैं क्योंकि पैसा नहीं है उनके पास। मानते हैं इस बात को?
मानते हैं सब।
तो ये हमारा सवाल था। अभी तकरीबन हमने बीस से पच्चीस लोगों से पूछा और सबका मानना एक ही हुआ। तो कई सारे लोगों ने कई कई सवालों के अलग अलग जवाब दिए, लेकिन ये कहीं ना कहीं हकीकत बात है कि अगर आज के टाइम में हमारे देश के अंदर शिक्षा की बात करें तो वो अगर सस्ता हो जाए, जैसे खान सर पढ़ा रहे हैं दो सौ रुपये में, इसके अलावा और भी कई सर हैं, गुरु रहमान सर हैं, ऐसे ऐसे लोग हैं, महान लोग जो कि कम पैसों में अच्छी शिक्षा दे रहे हैं। और ऐसा अगर शिक्षक हमारे देश के अंदर हो जाए, सैकड़ों हज़ारों हो जाए, तो समझिए कि हमारा देश का जो हालात है ना वो बदल जाएगा। स्टूडेंट हैं आप, तो एक सवाल है मेरा कि हमारे देश के अंदर विद्यार्थियों के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ क्या होना चाहिए जिससे वो पढ़ सके, आगे बढ़ सके?
जी। विद्यार्थियों के लिए सब देखिए पहली चीज़ तो आ जाती है पैसा और एक बेहतरीन सिस्टम एजुकेशन के लिए। और मेरे हिसाब से अभी कुछ दिमाग में नहीं।
अच्छा, एक बात को मान चलिए हम हिंट्स देते हैं, एक चीज़ को मानते हैं कि कहीं ना कहीं आज के डेट में हमारे देश में शिक्षा बहुत ज़्यादा महंगा है।
जी।
अब बोलिए।
शिक्षा महँगा तो है, लेकिन ऐसा नहीं है कि हर जगह महँगाई है, फ़िज़िक्स वाला अपनी तरफ़ से कर रहे हैं, वो भी और जेईई नीट की तैयारी के लिए वो भी दे रहे हैं अपना।
ग्रामीण में क्षेत्र की बात करें तो किसानों के बच्चे, आप भी शायद किसान ही होंगे, पैसों के अभाव में बच्चों को पढ़ा नहीं पाते हैं, बाहर नहीं भेज पाते हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा महंगा कोचिंग का हो, इंस्टीट्यूट का हो, फीस महंगा होता है।
जी भैया।
आप मानते हैं कि सस्ता हो जाए?
जी, मानते हैं।
विद्यार्थियों के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ क्या होना चाहिए जिससे वो पढ़ सके और आगे बढ़ सके?
सपोर्ट। सबसे बड़ी बात है कि फैमिली सपोर्ट होनी चाहिए। जब तक फैमिली सपोर्ट नहीं होगी तब तक बच्चा आगे बढ़ ही नहीं सकता। अभी भी देख रहे हैं कि बहुत सारे मतलब तैयारी करते हैं और उसके बाद फिर होता है फैमिली सपोर्ट नहीं मिलता, वापस गाँव चले जाते हैं, खेती बाड़ी फिर करना शुरू कर देते हैं, कोई कहीं बाहर चले जाते हैं काम वगैरह करने।
क्या आपको नहीं लगता है कि वाकई में शिक्षा कहीं ना कहीं महंगा है?
जी, महँगा तो है, महँगा तो है शिक्षा। बट
अरे खान सर तो एक ही है ना, गुरु रहमान तो एक ही है ना, और नहीं है ना, ये सबको ही पढ़ा देगा सौ दो सौ में।
हुँ। हाँ, ये तो है।
तो फिर
अ अब अभी भी आप जाइए तो जैसे कि जितना भी मतलब जो भी जेईई वगैरह नीट के अभी तैयारी कर रहे हैं, उनका अगर आप फ़ीस देख रहे हैं इंडिविजुअल का तो बहुत ज़्यादा जा रहा तो पंद्रह से बीस हज़ार रुपया सब ले रहे हैं। अब बहुत सारे बच्चे हैं कि एफर्ट एफर्ट नहीं कर पा रहे हैं। तो थोड़ा अगर देखा जाए तो पैसा भी मायने रखता है।
विद्यार्थियों के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी क्या होना चाहिए जिससे वो आसानी से पढ़ सके और आगे बढ़ सके?
देखिए भैया, विद्यार्थी के सबसे पहले ज़रूरी है ईमानदारी के पूर्वक शिक्षा। जब तक वो शिक्षा ही नहीं ग्रहण किया तो विद्यार्थी कोई मतलब ही नहीं हो पाएगा। बहुत लोग आते हैं इधर उधर घूमते हैं, ऐसा उससे कुछ नहीं होगा। ईमानदारी के साथ मेहनत चाहिए विद्यार्थियों के लिए।
विद्यार्थियों के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी क्या होना चाहिए जिससे वो आसानी से गरीब से गरीब का बच्चा हो या अमीर से अमीर का बच्चा हो, आसानी से पढ़ सके और आगे बढ़ सके?
कम पैसा में अच्छी शिक्षा।
क्या बोले?
कम पैसा में अच्छी
अब ज़ोर से बोलिए, इधर बोलिए, इधर बोलिए।
कम पैसा में अच्छी शिक्षा।
अब थोड़ा इसको डिस्क्राइब करिए, क्या बोले कम पैसे में अच्छी शिक्षा?
जैसे फ़ी कम लगे और शिक्षा बेहतर मिले सभी स्टूडेंटों को।
तो इस बात को मानते हैं कि वाकई में देश में हमारा शिक्षा बहुत ज़्यादा महँगा है?
हाँ बहुत ज़्यादा महँगा जैसे प्राइवेट स्कूल हो गया और क्या कहते हैं प्राइवेट यूनिवर्सिटी हो गया वहाँ पर सरकारी यूनिवर्सिटी को बढ़ावा मिलना चाहिए सर। सरकारी स्कूल सब में अच्छे बी पी एस सी के थ्रू जो नया गवर्नमेंट ला रही है वो बेहतर कर रही है लेकिन उस तरह से पढ़ाई नहीं हो रहा है।
अरे हर कोई बच्चा, हर किसी का बच्चा थोड़ी ना पटना में पढ़ पाएगा। कुछ लोग ऐसा किसान है, पैसे नहीं है उसके पास, वो नहीं पढ़ा पाता है। इच्छा होती है पढ़ाने का, लेकिन पढ़ा नहीं पा रहा क्योंकि फीस महँगा है।
ये बात तो सर सही है लेकिन आज के दौर में सबसे बड़ी बात है कि गाँव में जो भी रहते हैं वो किसान फैमिली से बिलोंग करते हैं या जो दो मज़दूरी या अथी कर करते हैं उसके लिए तो बहुत परेशानी वाली बात है। वो तो पटना में रह के बिल्कुल नहीं क्या कहते पढ़ाई कर सकते हैं।
विद्यार्थियों के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी क्या होना चाहिए हमारे देश के अंदर, जो गरीब से गरीब का बच्चा पढ़ सके, अमीर का भी बच्चा आसानी से पढ़ सके, आगे बढ़ सके?
जी, तो विद्यार्थियों के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है शिक्षा का सबसे सस्ता यानी कि कॉस्टली होना चाहिए, ज़्यादा एक्सपेंसिव नहीं होना चाहिए। इसको एक बिज़नेस नहीं बनाना चाहिए, बल्कि इस इस भावना के साथ सबको शिक्षा प्रदान करनी चाहिए कि गरीब हो या अमीर, सभी लोग शिक्षा को ग्रहण कर सके और सभी लोग ताकि मिलजुल कर अमीर गरीब सभी लोग, सभी स्तर के, सभी वर्ग के लोग मिलजुल कर देश को आगे बढ़ाने में विकास करें। ना केवल आप जॉब लेकर ही विकास कर सकते हैं देश का, बल्कि आप अगर शिक्षा ग्रहण करते हैं तो आपका मेंटली फिज़िकली भी डेवलपमेंट होता है, जिससे आपको क्रिएशन आता है कि आप कुछ कर सकते हैं अपने देश के लिए। तो शिक्षा के जो भी कॉस्टली है, जो भी उसका फ़ीस है वगैरह है, हम सरकार से निवेदन है कि उसको कम से कम किया जाए ताकि लोग ज़्यादा से ज़्यादा शिक्षा ग्रहण कर सकें।
तो आप इस बात को मान रहे हैं कि वाकई में शिक्षा बहुत ज़्यादा महँगा है?
जी बिल्कुल। शिक्षा जो है तो अभी के स्तर में अगर पहले के कंपेयर में अभी कंपैरिज़न करें तो काफ़ी महँगा हो गया। अभी पहले हम लोग को ट्यूशन वगैरह नहीं था, सिर्फ़ आपको शिक्षा जो है तो कॉलेजों में, स्कूलों में ग्रहण करने मिलती थी और जो भी टीचर्स थे वो पहले काफ़ी ईमानदारी से पढ़ाते थे। उनको सिर्फ़ ये भावना थी कि हम स्टूडेंट को नॉलेज दें, ना कि उनका भावना था कि अब हम बिज़नेस करें, पैसा कमाएँ। अब जो है तो कोचिंग का हब हुआ जा रहा है, सब लोग जो है तो ये कर रहे हैं कि मतलब कॉम्पिटिशन हो गया कि नहीं हम इससे बेहतर करेंगे, इससे बेहतर करेंगे, जिसके वजह से ये जो मार्केट में इन इन्फ्लेक्ट हो रहा है मतलब उसका असर हम लोग पर दिख रहा है कि और प्राइस इंक्रीज़ हुआ जा रहा है दिन पर दिन, अच्छे से पढ़ नहीं पा रहे मानसिक।
अच्छे से पढ़ नहीं पा रहे हैं। तो ऑनलाइन जो पढ़ाया जाता है उसको किस तरीके से आप देखते हैं? एक तरफ ऑफलाइन तो था ही, बहुत सारा कोचिंग इंस्टीट्यूट की बात करें, दूसरी तरह तरफ की बात करें तो ऑनलाइन एकदम चल रहा है ज़ोर शोर से।
ऑनलाइन ऑनलाइन देखिए कोरोना जो एक बहुत ही बुरा जो हम लोग के लिए समय था हमारे देश के लिए या दुनिया के लिए, वो उस समय पर जो हम लोग को ऑनलाइन था वो काफ़ी हेल्प था, हेल्पफुल था। और अभी देखा जाए तो डिजिटली हम लोग जो है तो काफ़ी इंडिपेंडेंट हो गए हैं। तो ऑनलाइन आपके हाँ हंड्रेड परसेंट मेरे ख्याल से डिपेंड नहीं होना चाहिए, क्योंकि ऑनलाइन से क्या होता है आपकी मेंटल एबिलिटी तो मतलब कि बढ़ती है, लेकिन आपका फिज़िकल आप जो है तो कोचिंग जाते हैं और कुछ मतलब कि आपका फिज़िकली भी आप चेंजेस होता है, निगेटिव इम्पैक्ट पड़ता है जी।
नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ रहा है।
तो ऑनलाइन ठीक है, आप कुछ स्तर तक रख सकते हैं आपके डाउट्स क्लियर करने के लिए, लेकिन हंड्रेड परसेंट ऑनलाइन पर डिपेंड नहीं होना चाहिए।
एक सवाल है हमारा कि हमारे देश के अंदर छात्रों के लिए सबसे क्या ज़रूरी चीज़ होना चाहिए जिससे वो पढ़ सके और आगे बढ़ सके? जहाँ तक शिक्षा की बात करें तो बहुत ज़्यादा महँगा है।
सर वहीं की सरकार को छात्रों के बारे में सोचना चाहिए जैसे में कि कोचिंग में आप देख ही रहे हैं कि ज़्यादा फ़ीस लिया जा रहा है उसका उसको उनको देखना चाहिए ध्यान में। और ये बस यही सब।
मतलब कहना है कि कहीं ना कहीं शिक्षा को थोड़ा सस्ता किया जाए। इस बात को मानते हैं कि कहीं ना कहीं वाकई में शिक्षा बहुत ज़्यादा महँगा है?
बस और हाँ हाँ उसमें कोई शक नहीं है कि शिक्षा महँगा है। और ये
जो गरीब तबके के लोग हैं उनके बच्चे हैं पढ़ नहीं पाते हैं पैसों के अभाव में।
हाँ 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 उसमें कोई शक नहीं कि पैसे के अभाव में गरीब तबके का और और, और ये हमको लगता है कि सरकार जो ये आरक्षण जो बोल रही है एनी टाइम हर किसी को आरक्षण दे रही है उसमें आरक्षण नहीं देना चाहिए। अगर गरीब तबके के लोग हैं तो उनको पैसा के रूप में उनको सहायता करना चाहिए कि हाँ और गरीब हैं तो पैसा देकर उनको पढ़ाया जाए। अब होता क्या है कि मेरिटोरियस छात्र क्या करते हैं कि वो पैसा के अभाव में आरक्षण के कारण वो छँट जाते हैं। तो मेरे ख्याल से आरक्षण भी एक ये है कि आरक्षण को भी हटाया जाए।
तो क्या क्या सरकार को क्या कुछ कदम उठाना चाहिए जिससे कि शिक्षा सस्ता धीरे धीरे हो जाए? क्या कदम उठाना चाहिए?
ये कोचिंग वाले पर एक लिमिटेस लिमिट पैसा का ये किया जाना चाहिए कि इतना पैसे इससे ज़्यादा आप नहीं रख सकते हैं, इस टाइप का कुछ आ जाए तो अच्छा है।
जितने सारे कोचिंग इंस्टीट्यूट चला रहे हैं मनमानी तरीके से पैसे ले रहे हैं, कोई टैक्स वगैरह कोई कुछ नहीं।
हाँ हाँ। नहीं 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 नहीं। है, सुनने में आता है कि कोई कोई कोचिंग वाले बोलते हैं कि हाँ हाँ हैं, लेकिन तभी वो एफर्ट छात्रों से ज़्यादा वो।
कुछ कुछ हैं।